मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को 15 अगस्त को तिरंगा न फहराने देने की धमकी का ऑडियो भेजे जाने पर पुलिस ने राजद्रोह का केस दर्ज कर लिया है। पुलिस के साइबर सेल ने गुरपतवंत सिंह पन्नू के खिलाफ FIR दर्ज की है। धमकी मिलने के बाद हिमाचल के राज्यपाल, सीएम, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय कैबिनेट मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। वहीं इस मामले की जांच सीआईडी के साइबर सेल को दी गई है। पुलिस के मुताबिक इस मामले में केंद्रीय जांच एजेंसियों की भी मदद ली जा रही है। आपको बता दें कि तिरंगा न फहराने देने की धमकी देने वाला पन्नू विदेश में बैठकर भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल है और खालिस्तानी समर्थक है। सिख फॉर जस्टिस नाम का आतंकी संगठन चलाता है। इस संगठन को देश विरोधी गतिविधियों के कारण 10 जुलाई 2019 को भारत सरकार ने प्रतिबंधित कर दिया था। पन्नू का एक ऑडियो बीते दिन प्रदेश के कुछ पत्रकारों को भेजा गया था। ऑडियो में हिमाचल के सीएम जयराम ठाकुर को 15 अगस्त के मौके पर तिरंगा न फहराने देने की धमकी दी गई थी। ऑडियो में आतंकी पन्नू हिमाचल को पंजाब का हिस्सा बता रहा है और पंजाब में जनमत संग्रह की बात कह रहा है। इसके साथ ही ऑडियो में खालिस्तानी समर्थकों ने किसानों से भी अपील की है कि वे ट्रैक्टर लेकर सड़कों पर उतरे और सीएम जयराम ठाकुर को 15 अगस्त के दिन तिरंगा न फहराने दे।